हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं रक्षाबंधन स्पेशल मिठाई। ये मिठाई खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। यहाँ मैंने देसी घी लिया है। घी जब थोड़ा मेल्ट हो जाए तो उसमें मैंने यहाँ एक कटोरी मैदा लिया है। आप कोई भी कटोरी या कप से मेज़रमेंट कर सकते हैं। अब इस मैदे को हम धीमी आंच पे भूनेंगे एकदम। ध्यान रहे इसे हमें बिल्कुल धीमी आंच पे भुनना है। तेज़ आंच पे भुनने से ये जल जाएगा, इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। और धीमी आंच पे पकाने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो इस तरीके से चलाते हुए हम इसे भूनते रहेंगे। ये देखिए मैदा हल्का हल्का भूनना स्टार्ट हो गया है। अभी मुझे लगभग इसे भूनते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अभी और थोड़ी देर हम इसे भूनेंगे। ये देखिए मैदा अब अच्छे से भुन चुका है। मुझे इसे भुनने में पूरे दस मिनट लगे थे। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे हम और उसी कढ़ाई में हम एक कटोरी चीनी डालेंगे और उसी कटोरी से हम एक कटोरी इसमें पानी डालेंगे। इसका हमें चाशनी बनाना है। चाशनी हमें कोई तार वाली नहीं बनानी है, बस चीनी को हमें मेल्ट करना है, थोड़ा गाढ़ा हो जाए उतना ही हमें पकाना है इसे। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी लगती है ये रेसिपी, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अब इसमें हम थोड़ी सी कुटी हुई हरी इलायची डालेंगे फ्लेवर के लिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए चीनी अब पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है और ये हल्का चिपचिपी वाली चाशनी बन गई है, गाढ़ा हो गई है। अब इसमें हम भुने हुए मैदा को मिक्स करेंगे और इस टाइम पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ऐसे अच्छे से चाशनी में हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा आधा कटोरी मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसे डालने से इसमें बिल्कुल मावा वाला टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में मिठाई। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रहे गैस का फ्लेम हमें ऑफ ही रखना है। ये देखिए मिक्सचर अब बिल्कुल रेडी है। इस मिक्सचर में से हम आधा मिक्सचर हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब मैंने जो आधा मिक्सचर निकाला था उसमें थोड़ा सा हम ग्रीन फूड कलर डालेंगे और थोड़ा सा इसमें दूध डालकर हम अच्छे से इस मिक्सचर में कलर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप ऐसे भी बना सकते हैं। ये देखिए मैंने एक तरफ ग्रीन वाली मिक्सचर और एक तरफ ये, अब इस तरह छोटे छोटे हम इसका रोल बना लेंगे, गोली बना लेंगे। दोनों मिक्सचर का हमें इस तरह का छोटा छोटा गोली बना लेना है। ये देखिए मैंने सारे बना लिए हैं। अब इसे हम एक <clears throat> हाथ पे हम एक वाइट वाली रखेंगे और एक ग्रीन वाली, और दोनों को साथ में इस तरीके से रोल करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया ये डिज़ाइन बन चुका है इसमें और बहुत ही बढ़िया ये मिठाई तैयार हो गई है। इस तरीके से और एक मैं बनाकर दिखाती हूँ। दोनों को साथ में रख के इस तरीके से हम हथेली पे रोल कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारे मिठाई बना लेंगे। ये देखिए मैंने सारी मिठाई बना लिए हैं और गार्निशिंग के लिए मैंने ऊपर से रेड चेरी डाला है।